दरअसल जीडीपी यहाँ दिखता है कि तीस रुपए का जूस पी रहा है और बाकी दिन तो ठंडे पानी में गर्म पानी डाल के पी लेता हो। बिहार से हैं, बिहार से यहाँ के आप भी सिस्टम बदलने आए?
जी जी जी।
सिस्टम बदलने आए? सुना बिहार में तो कट्टा लेके लौंडा ऐसे ही सिस्टम बदल देता है।
थर्टी टू थर्टी थ्री साल के हो जाते हैं केवल यूपीएससी में लगे हुए और ये आगे चल के बेकार हो जाते हैं।
कहीं ना कहीं से कोई कहता है कि हमें आरक्षी की भर्ती में नियुक्ति नहीं मिल रही, कोई कहता है कि एग्जाम का रिजल्ट लेट आ रहा है। जब इलेक्शन होते हैं तो इलेक्शन का रेट बता दिया जाता है कि बारह तारीख को इसका रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आ जाता है। आपका रिजल्ट कैसे रुक जाता है?
वो तो देखिए जो सिस्टम में बैठे हैं उनकी गलती है ना।
जब वैकेंसी है ही नहीं तो सरकार परीक्षाएं कराती ही क्यों है?
में हंड्रेड परसेंट में से एट्टी परसेंट सामान हमारे पास अवेलेबल है, रही बीस परसेंट, बीस परसेंट स्टूडेंट को खुद मेहनत पड़ता।
अस्सी प्रतिशत समझिए, अस्सी प्रतिशत जो है आईएएस बनाने में ये भैया दे देंगे, बीस प्रतिशत जो है वो अपने घर से लेकर आइएगा। भागिएगा मत, भागिएगा तो इंटरव्यू कैसे फेस करिएगा। इधर आइए। मैं सोच ही रहा था बहुत देर से कि यहाँ पर बीटेक वाला क्यों नहीं कोई मिल रहा है, क्योंकि बीटेक वाला हम जहाँ जाते हैं वहाँ मिल जाता है। आधा अभी आधा आबाद है, कब तक हो जाएंगे पूरे बर्बाद?
आधा आबाद है। अब देखिए ये।
भाई और बहनों, मैं आया हूँ 2000 करोड़ rojgar लेके, मैं आपको हर घर में एक rojgar पैदा कर दूंगा, हर घर में एक सरकारी नौकरी दूंगा। लेकिन उनका दिमाग बदल गया, उन्हें लगा अरे नौकरी अगर किसी को मिल जाएगी तो हमारे झंडे बैनर कौन लगाएगा आके।
यहाँ अगर खूंटा ला के कल खड़े हो जाइएगा तो आप निश्चित रूप से यहाँ के राकेश टिकैत बनकर निकलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Kavendra chauhan और वक्त हो चला है Bharat at 9 का। जैसा कि मैंने वादा किया था उसी के तहत आज मैं आ चुका हूं सड़क पे। मैंने mukharjee nagar के लिए कहा था कि मैं mukharjee nagar जाकर वहां जो छात्र हैं उनसे बात करूंगा। देखिए होता क्या है दरअसल कि जब हम टीपी पर बात कर रहे होते हैं, जब हम स्टूडियो पे बैठकर बात कर रहे होते हैं तो शब्दों में भावनाएं तो होती हैं लेकिन असलियत से थोड़ा सा दूर होती हैं। तो इसलिए मैं खुद mukharjee nagar आया उन छात्रों से मिलने, उन छात्रों से बात करने। और ये जो mukharjee nagar है यहाँ पर चाणक्य भी जो है वो एनसीईआरटी की किताबें पढ़ के भी फैक्ट भूल जाए, ये वो जगह है। यहाँ पर छात्र आता है, पढ़ने आता है बिहार से और उत्तर प्रदेश से। पहले यहाँ पर छात्र आते थे, लेकिन आज जब आया हूँ यहाँ तो तस्वीरें बता रही हैं कि सब कुछ ग्लोबल हो गया है, पूरे देश से लोग यहाँ पढ़ने आ रहे हैं। आप छात्र हैं भाई?
यस सर, बिल्कुल हम छात्र हैं। और हम बनारस से हैं, वाराणसी से हैं, उत्तर प्रदेश से।
कहाँ से हैं आप? क्या करने आए हैं इधर?
यहाँ पे यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जाम की प्रिपरेशन करने आए हैं सर।
अच्छा, तो क्या मतलब किस लिए आए प्रिपरेशन करने? हनक देख के आए?
नहीं सर, एज अ यूथ हम लोगों की बहुत मंशा रहती है कि हम लोग भी एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में जाएं, देश के लिए कुछ परिवर्तन करें, देश के लिए कुछ चेंज करें। और उसी उद्देश्य के साथ हम लोग यहाँ पे कोरोना जैसी इस गंभीर महामारी के दौरान भी मास्क लगा के सारी बेहतरीन जो इसके प्रोस्पेक्टिव है उनका पालन करते हुए हम यहाँ पे अपने शिक्षा दीक्षा को ले रहे हैं।
जैसे आपने कहा एडमिनिस्ट्रेशन में जाना चाहते हैं, सिस्टम बदलना चाहते हैं, कहाँ से हैं आप?
जी जी, हम बनारस से हैं सर, वाराणसी से।
वाराणसी से हैं। सिस्टम बदलेंगे, कैसे सिस्टम बदलेंगे?
सर सिस्टम पूरा तो बदलना पॉसिबल नहीं है, लेकिन सिस्टम के अंदर जो खामियां हैं, जगह जगह जो परेशानियां हैं, जैसे आज हमारा यूथ सर अधिकतर देख रहे हैं कि
चलिए आप, मैं समझ गया, मैं समझ गया, आपकी मंशा है, मानचित्र है। ये बताइएगा, अगर सरकार नियुक्ति ही नहीं देती है, रोक देती है, क्या करिएगा फिर?
ये, ये, ये हमारे गवर्नमेंट की सबसे बड़ी फेलियर है सर। एज अ यूथ, हम यूथ कंट्रीज हैं और हमारे लिए सबसे बड़ा जो मुद्दा होना चाहिए वो rojgar का मुद्दा होना चाहिए और गवर्नमेंट को सबसे मेन फोकस करना चाहिए कि अपने यूथ को जॉब दे। जब यूथ jobs में आएंगे सर तो वो क्रिएटिव चेंज लाएंगे समाज में। इसलिए हमें सबसे ये संतरे का जूस है सर और अभी हम लोग के लिए थोड़ा सा लगभग तीस रुपये में है सर।
ये क्या पी रहे हैं आप? कितने का दिया संतरे का जूस? तीस रुपए का। तो देखिए, सरकारों को समझना चाहिए कि वाइन पी पी कर जो जीडीपी दिखाते हैं, भारत का जो ग्रोथ रेट है जीडीपी के तरीके से दिखाने की कोशिश करते हैं, दरअसल जीडीपी यहाँ दिखता है कि तीस रुपए का जूस पी रहा है और बाकी दिन तो ठंडे पानी में गर्म पानी डाल के पी लेता होगा। ठीक है, आप भी भैया छात्र हैं, क्या कर रहे हैं आप, कहाँ से हैं?
यूपीएससी बिहार।
बिहार से हैं। बिहार से यहाँ के आप भी सिस्टम बदलने आए हैं?
जी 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 वही।
सिस्टम बदलने आए हैं? सुना बिहार में तो कट्टा लेके लौंडा ऐसे ही सिस्टम बदल देता है।
ऐसा कोई बात नहीं है, ये कहा जाता है, ऐसा कोई बात नहीं।
ऐसा कोई बात नहीं है। कैसे सिस्टम बदलिएगा? कुछ रेखा है, मानचित्र है कुछ?
अब रेखा मांझी तो जाने के बाद बनाएंगे अभी।
जाने के बाद बनाएंगे। चलिए जूस पी लीजिए आप पहले। जूस पी के आप बताइएगा कि जब यहाँ से पास होकर अधिकारी बन जाएंगे तो फिर क्या करेंगे?
जी बिल्कुल बिल्कुल।
रिश्वत रिश्वत लेंगे कि नहीं लेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल नहीं लेंगे।
बिल्कुल नहीं लेंगे। कोई देगा तो दे ले लेंगे?
नहीं, नहीं लेंगे, बिल्कुल नहीं लेंगे।
बिल्कुल। आपकी मंशा तो लग रही है कि बिल्कुल नहीं लेंगे, जिस हिसाब से आप एकदम से भावुक से हो रहे हैं तो बिल्कुल नहीं लेंगे। ये बताइए, अब जैसे आपके जो साथी लोग हैं वो तो डिजिटली आंदोलन चला रहे हैं, उनकी नियुक्ति नहीं हो रही, किसी का एग्जाम का रिजल्ट नहीं आ रहा, किसी की और समस्याएं हैं, तो छात्रों की जो इतनी समस्याएं हैं इसको लेकर क्या कहेंगे? कल को नियुक्ति नहीं मिली तो क्या सिस्टम बदलिएगा?
नियुक्ति नहीं मिली तो किसी एनजीओ के माध्यम से हम लोग अपने संगठित होकर जिस जो प्रक्रिया में कमी है उसको दूर करने का प्रयास करेंगे।
क्या प्रक्रिया में कमी करेंगे? देखिए, उत्तर प्रदेश और बिहार में क्या होता है, बड़े बड़े बैनर जो होते हैं, बड़े बड़े बैनरों के नीचे लिखा होता है छात्र शक्ति राष्ट्र शक्ति, लेकिन सबसे ज़्यादा जो परेशान है वो छात्र ही हैं। आप भैया विद्यार्थी हैं,
नहीं, विद्यार्थी नहीं हूँ मैं।
ये बताइए दिल्ली में जब हम आते हैं, mukharjee nagar आए, तो यहाँ पर इतना भीड़ काहे के लिए है?
एजुकेशन व्यवस्था यहाँ चल रही है अपनी सब।
अच्छा, आप क्या यहाँ व्यवसाय करते क्या करते हैं?
नहीं, व्यवसाय नहीं, मैं एम्प्लाई हूँ, मोबीशाला है मेरी। हाँ, मैं उसके तकनीकी डिपार्टमेंट से हूँ।
क्या लगता है जो लड़के लोग हैं ये बन जाएंगे आईएएस?
उम्मीद पे दुनिया कायम है और सभी बराबर मेहनत करते हैं। ऐसे कहना कि ये लड़के बन जाएंगे आईएएस, ये थोड़ा सा गलत होगा। माँ बाप पैसा लगा रहे हैं ना सर, तो प्लीज़ होपलेस ना करिए बिल्कुल। हर एक चेहरे पे
अच्छा, आप ये बताइए कितने साल में बन जाएंगे? पंचवर्षीय योजना है, बताइए।
नहीं, पंचवर्षीय वाली बात नहीं है सर, मैं आपके बात पे कह रहा हूँ ना। ये कहना कि नहीं जो है लड़के ये बन जाएंगे,
मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप, आप बताइए आपको क्या लगता है
बिल्कुल क्यों नहीं बनेंगे, बिल्कुल
बनेंगे? चलिए ठीक है, बनेंगे। तो ये बताइए, आप यहाँ पे एम्प्लॉय हैं, कई लोग आपको मिलते होंगे, कई लोग आपको मिलते होंगे, आपसे मिलके कोई बाद में मिलने आया कि देखो भैया आज मैं आईएएस बन गया?
बना है, मिला है सर, मिला है।
मिला है? अरे बहुत खुशनसीब है आपके, आईएएस से जान पहचान है, बहुत ज़्यादा आगे जाएंगे। ये बताइए भैया कितने साल हो गए आप?
मेरे को अभी सर नियर अबाउट सिक्स मंथ हो गए हैं। तो अभी लॉकडाउन यस सर, सिक्स मंथ आप बोल सकते हैं आए हुए प्रिपरेशन के दौरान यूपीएससी के।
सिर्फ सिक्स मंथ बोल सकता हूँ? कितना लंबा समय लगेगा अभी? देखिए मैं जब मैं देखिए मैं आपको बताता हूँ, मैं मीडिया से हूँ। मीडिया में जब बैठ के चार लोग जब मटर गश्ती करते हुए बातें करते हैं तो कहते हैं कि पंचवर्षीय योजना है, पाँच वर्ष तो लग ही जाता है। घर पे क्या बता के आए?
बिल्कुल सर, सर ये पंचवर्षीय योजना नहीं है, इसको पंचवर्षीय योजना बनाया गया है मार्केट के द्वारा। अगर बच्चे में कैपेसिटी है और वो मार्केट इकोनॉमी को समझते हैं तो वो कुछ अलग से करके इस जॉब में आ सकते हैं। ये तो आप लोग मीडिया और ये जो यहाँ के क्लासेस हैं, लगभग कोचिंग सेंटर हैं, इन्होंने इसको पंचवर्षीय योजना की तरह बना दिया है, इन्होंने ट्रीट कर दिया है, आएंगे तो आप mukharjee nagar पाँच साल बाद ही जाएंगे। सो ये हमारे सबसे बड़े यूथ में जो डिक्लेरेशन पावर है सर, नियर अबाउट बच्चे थर्टी टू थर्टी थ्री साल के हो जाते हैं केवल यूपीएससी में लगे हुए, और ये आगे चल के बेकार हो जाते हैं।
बिल्कुल, नोएडा के अट्टा मार्केट आप जाइएगा, अट्टा मार्केट में दुकानें जो हैं उनको कबूतर खाना कहा जाता है। जब हम यहाँ पर आए तो हमने देखा कि ये तमाम जो बड़े बड़े जो बैनर पोस्टर लगे हैं, सब दावे कर रहे हैं कि हम बना देंगे, हम बना देंगे, हम बना देंगे, लेकिन बना कौन देगा ये तो वक्त बताएगा। आप विद्यार्थी कहाँ से हैं आप?
जी विद्यार्थी हूँ मैं। मैं बिहार से हूँ।
बिहार से हैं। बिहार से यहाँ कब आए थे?
मैं 2015 में आया हूँ।
2015 में आए थे। घर पे क्या बता बता के आए थे कि बन के ही आएंगे आईएएस?
ऐसा तो कुछ नहीं है, बस उम्मीद तो था, उम्मीद तो है अभी भी।
किस तरफ जा रही है उम्मीद, ये बताइए।
उम्मीद तो अब पता नहीं चल रहा है, जो स्थिति है गवर्नमेंट की और एसएससी कमीशंस की, ये तो लग रहा है कि काफ़ी दूर और जा
अच्छा ये बताइए, आपके साथी लोग जो इतना परेशान हैं, देखिए इस बार की नहीं हर साल की यही कहानी है। हर साल कहीं ना कहीं से कोई कहता है कि हमें आरक्षी की भर्ती में नियुक्ति नहीं मिल रही, कोई कहता है कि एग्जाम का रिजल्ट लेट आ रहा है। जब इलेक्शन होते हैं तो इलेक्शन का रेट बता दिया जाता है कि बारह तारीख को इसका रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आ जाता है। आपका रिजल्ट कैसे रुक जाता है?
वो तो देखिए जो सिस्टम में बैठे हैं उनकी गलती है ना। अब एसएससी का चेयरमैन कब का रिटायर कर गए, लेकिन उनको पोस्ट पे रखा जा रहा है। किसी दूसरे को आना चाहिए ताकि कुछ चेंजिंग आएगा ना। ये तो गवर्नमेंट।
बिल्कुल, देखिए किसी सरकार जो है, सरकार को भी छात्रों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि सरकारें जो होती हैं उनके लिए हर नागरिक बराबर होता है, हर कोई बराबर है। अच्छा एक चीज़ पूछना चाहूँगा, समस्या बताइए, समस्या क्या है mukharjee nagar की?
समस्या सर यहाँ पे जो सबसे बड़ी समस्या है सर कि देखते हैं कि बच्चे आते तो हैं बहुत सारे उत्साहित होकर अपने गांव से, देहात एरिया से आते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव में आने के लिए, लेकिन यहाँ आने के बाद यहाँ के एटमॉस्फेयर के अनुसार वो बच्चे उस हिसाब से ढल नहीं पाते हैं। जितना क्रिएटिव होकर आते हैं धीरे धीरे उनकी परेशानियाँ इतनी बढ़ जाती हैं, दिक्कतें इतना, एक तो सरकार rojgar प्रोवाइड नहीं करा रही है, दूसरे ये बच्चे इतना एफर्ट कर रहे हैं गवर्नमेंट सर्विसेज में जाने के लिए, सरकार प्राइवेट प्राइवेटाइजेशन की तरफ झुक रही है। तो हमें जो सब सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि वो हमें, हमारे पास स्किल तो है बट जॉब नहीं है।
स्किल है, जॉब नहीं है। और कोई समस्या बताइए यहाँ की।
यहाँ रहने उहने में ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, रहने वगैरह में बहुत प्रॉब्लम होता है।
क्या किस चीज़ में
शुरू जी, शुरू शुरू में आने में बहुत प्रॉब्लम होता है रहने वगैरह।
रहने में प्रॉब्लम होती है? आप कहाँ से थे बताए थे आप?
बिहार, बिहार से।
बिहार से। तो बिहार में तो सुना है कि इतना मेहनती लड़का होता है कि चादर जमीन पर लिटाक सो जाता है, तो फिर कैसे समस्या आ गई आपको?
समस्या इसलिए आ जाती है कि नए नए रहते हैं ना, तो हर एक चीज़ को एडजस्ट करने में कुछ टाइम लगता है।
अरे कल को आईएएस बन जाइएगा, मखमल के गद्दे में सोइएगा। चलिए ये बताइएगा, आप कब से लगा रहे हैं यहाँ पर?
सात साल हो गए।
सात साल से। यहाँ पर जो लड़का लोग आता है बाद में आईएएस बन जाता है, कभी मिलने आया आपसे दोबारा कि देखिए हम आईएएस बन गए भैया, बीस रुपया रह गया था लीजिए बीस रुपया वापस?
आते हैं।
आते हैं, मतलब आईएएस लोगों को जानते हैं आप, जान पहचान है, दोस्ती है, मजबूत आदमी है आप।
हाँ।
चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए तस्वीरें क्या हैं, छात्र यहाँ पर आता है, घर पे बता कर आता है, 2000 किलोमीटर दूर आता है, यहाँ पर जो कोचिंग संस्थान है इनका बिल्ला लगा के घूमता है और सपना देखता है कि वो एक दिन आईएएस बनेगा, एक दिन बड़ा आदमी बनेगा। लेकिन जब सरकार ही नियुक्ति ना दे, जब वैकेंसी है ही नहीं, तो सरकार परीक्षाएं कराती ही क्यों है? जब वैकेंसी ना हो, परीक्षा हो, उसके बाद काहे को जो सरकार है वो छात्रों का शोषण करती है। इस पर और भी लोग हैं, और भी लोगों से बात करेंगे, उनका भी जानने की कोशिश करेंगे कि उनका इस पर क्या कुछ कहना है। आमतौर पर आप दिल्ली नोएडा घूमेंगे तो बड़ी-बड़ी दुकानें मिलेंगी, साड़ी की दुकानें, साड़ियाँ ऐसे लगी होती हैं, दुकानदार दिखाता है, लेकिन Mukharjee Nagar का मिजाज ही कुछ अलग है। यहाँ किताबें लगी हुई हैं और आप दिखाते हैं। ये बताइए भैया, काहे की किताबें हैं, क्या बनवा देते हैं इससे आप?
ये यूपीएससी का है और पीसीएस का है, यूपीएससी का एग्ज़ाम की तैयारी के लिए।
कोई लड़का ऐसा मिला जो किताब लेकर चला गया हो, बोला हो कि एक महीने बाद आऊँगा, और फिर एक महीने बाद आईएएस बन गया, वो आईएएस बन के सालों बाद आता, कहता भैया वो किताब का रुपया रह गया था, ये वापस ले लीजिए।
देखिए, स्टूडेंट जब स्टार्टिंग तौर पे तैयारी करता है तो बड़े बड़े सपने लेके आते हैं। उस सपने का शिकार मैं भी हूँ, मैं भी बड़ा सपना लेके आया हूँ। इसमें क्या होता है, ये पीसीएस है, आप यूपीएससी में क्या होता है, एक जिला का आपको पूरा भार देगा, तो वैसे तो नहीं गवर्नमेंट देगा, इसके लिए मेहनत कर।
अच्छा ये बताइए, जो छात्र आपसे किताबें ले जाते हैं, ये वो क्या करना चाहते हैं? वो बहुत सिस्टम बदलना चाहते हैं या खाली वो जो लाल बत्ती जो बंद हो गया है उसकी हनक तो आज भी बरकरार है, वो दिखाना चाहते हैं?
नहीं, देखिए, हर एक स्टूडेंट का हर एक हर एक मोटिव होता है अपना अपना। स्टूडेंट किताब ले भी जाते हैं, पढ़ाई भी करते हैं। बीच में कोरोना की वजह से जो थोड़ा कोचिंग बंद भी हो गया था, तो यही है।
अच्छा, मैं कौन कौन सी किताब ले जाऊं तो आईएएस की तैयारी कर लूँगा, बताइए।
देखिए, आईएएस की सबसे पहली अथाह शक्ति है, मैं यही कहना चाहता हूँ। हमारे पास उस अथाह शक्ति में हंड्रेड परसेंट में से एट्टी परसेंट सामान हमारे पास अवेलेबल है, रही बीस परसेंट, बीस परसेंट स्टूडेंट को खुद मेहनत पड़ता।
अस्सी प्रतिशत समझिए, अस्सी प्रतिशत जो है आईएएस बनाने में ये भैया दे देंगे, बीस प्रतिशत जो है वो अपने घर से लेकर आइएगा। यूपी बिहार से जब चलिएगा तो झोले में बीस प्रतिशत ये भी डाल लाइएगा, अस्सी प्रतिशत ये दे देंगे, बीस प्रतिशत झोले में डाल के लाइएगा। एक भाई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, विद्यार्थी हैं, कहाँ से आए हैं?
हाँ जी सर। सर करोल बाग से।
करोल बाग से आए हैं। तो पच्चीस किलोमीटर दूर इधर का आ गए, दो हज़ार किलोमीटर दूर से लड़का आया है, अप डाउन करते हैं daily।
Yes sir, daily up down करता हूँ।
क्या बन, क्या तैयारी कर रहे हैं,
करोल बाग में सर मैं एसएससी की कोचिंग कर रहा हूँ यहाँ से, Mukherjee Nagar से, केडी कैंपस से एसएससी की coaching for Delhi police sub inspector की।
क्यों कर रहे हैं कोचिंग? देखिए एसएससी वाले तो लड़ रहे हैं, कह रहे हैं हमें भैया हमारा एग्जाम भी नहीं, रिजल्ट ही नहीं आया, रिजल्ट आया तो फिर मार्क्स नहीं दिए, तो काहे को कर रहे हैं फिर?
ऐसा नहीं है सर, मार्क्स नहीं दिए, मतलब जो बच्चे प्रिपरेशन करते हैं, जिन्होंने कट ऑफ क्लियर किया है उनको मिले मार्क्स, हुआ है सिलेक्शन।
ठीक है, उनका हुआ है, लेकिन विवाद ने जन्म ले लिया ना। वो कह रहे हैं कि मार्क्स नहीं दिखा रहे हमको, थ्री टीयर का नहीं दिखा रहे, इसका नहीं दिखा रहे, वो तो तमाम बातें कर रहे हैं।
नहीं, वो लेट हुआ है कोरोना की वजह से, लेकिन दिखा तो रहे हैं, अब तो मेडिकल भी हो गया है।
मतलब सरकार से खुश हैं आप?
खुश नहीं हूँ सरकार से सरकार से इसलिए खुश नहीं है क्योंकि jobs vacancies नहीं निकाल रहे हैं ज़्यादा।
वो तुरंत आक्रोश आ जाता है। युवा के अंदर यही तो सबसे बड़ी शक्ति है कि तुरंत आक्रोशित हो जाता है, तुरंत पलट कर जवाब दे देता है कि क्या है।
vacancies ही vacancies ही नहीं निकाल रहे जब jobs ही नहीं है गवर्नमेंट jobs ही नहीं ज़्यादा ज़्यादा तो फिर कहाँ से होगा?
जी देखिए, वही सवाल कि जब वैकेंसी ही नहीं है तो परीक्षाएं कराती ही क्यों है सरकार। एक भैया है पीछे ही देखिए, कैमरे के पीछे देख के हंस रहे हैं, भागिएगा मत, भागिएगा तो इंटरव्यू कैसे फेस करिएगा। इधर आइए, भागने से कुछ नहीं होता, इंटरव्यू फेस करिए, इंटरव्यू फेस करिए, एक्सपोजर में आइए, लाइट पे आइए, मौका दे रहे हैं हम आपको। बताइए क्या कर रहे हैं, कहाँ से हैं?
सर देवेश शर्मा नाम है मेरा एसएससी की तैयारी कर रहे हैं हम और शाहदरा से आए हैं।
शाहदरा से हैं, मतलब दिल्ली के ही हैं। तो, तो फिर मोटरसाइकिल से ही आ जाते होंगे,
हाँ सर मोटरसाइकिल से साइकिल से जैसे आए।
मतलब फिर सोच के बैठे होंगे कि मोटरसाइकिल से आते हैं लेकिन जाएंगे इस दिन अधिकारी वाली गाड़ी से ही।
सर पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी है उसका भी हम यूज़ करते हैं।
अच्छा चलिए, आईएएस बन गए। किस की कोचिंग कर रहे हैं आप?
एसएससी की।
एसएससी की कर रहे हैं, ठीक है। चलिए ये बताइए कि गवर्नमेंट जो है वो नियुक्तियां दे ही नहीं रही है, इस साल, दूसरी साल, तीसरी साल, चौथी साल, हर साल की यही कहानी हो जाती है, इस पर क्या कहेंगे?
सर वैकेंसी तो आती है वैकेंसी तो आती है थोड़ी आती है ज़्यादा आती है वो तो फ्लक्चुएट कर जाती है वैकेंसी सीट्स के हिसाब से लेकिन वैकेंसियाँ तो आती हैं।
अच्छा ठीक है, परेशानियां बताइए।
लेकिन अब पर, परेशानी तो सर कुछ नहीं है लेकिन ऐसा है सारा फैक्टर है पॉपुलेशन का। लेकिन अब देखिए यहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा है तो वैकेंसी अब क्या है पूरे जितनी पॉपुलेशन है इंडिया की उस हिसाब से देखा जाए तो वैकेंसीज उतनी ज़्यादा नहीं निकल पाती हैं। पॉपुलेशन के हिसाब से देखना पड़ेगा सबसे बड़ा फैक्टर इंडिया के क्या है पॉपुलेशन है। इसको कंट्रोल करना एक गवर्नमेंट के लिए बहुत बड़ी चुनौती होगी। तो।
और भी कोई आसपास का साथी है आपका जो यहाँ आया हो? दोनों साथ में आते हैं तो साथ में ही बन जाइएगा अधिकारी। बिल्कुल इधर आइए, आप दोनों साथ में अधिकारी बन जाएंगे। आप ये बताइए, दोनों लोग जब साथ में अधिकारी बन जाएंगे तो सबसे पहला काम क्या करेंगे, जो सोचा हो मन में कि ये करना है पहले, सबसे पहले?
सबसे पहले तो सर क्राइम है क्राइम को हटाना है। जितने भी रेप केसेस होते हैं वुमेंस के ख़िलाफ़ हैं जितने भी आप देखोगे छेड़छाड़ होती हैं और ये आप ज़्यादातर देखोगे नाइट में ही होती हैं। अभी भी आप देखोगे तो हमारे मतलब कंट्री में जो वुमेंस हैं वो सेफ़ नहीं है रात को। दस बजे के बाद आप देखोगे जितने भी ठेके हैं शराब के बियर बार्स हैं यहाँ पे आप आसपास वुमेंस जो है सेफ़ नहीं है घर जाने में। मैं चाहूँगा सबसे पहले उसको क्लियर किया जाए।
बिल्कुल, बहुत बढ़िया सोच है आपकी, बहुत बढ़िया मंशा आपकी, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप इधर आ जाइए, बहुत देर से चहक रहे हैं लेकिन बता कुछ भी नहीं रहे हैं, बोल कुछ भी नहीं रहे हैं। क्या है नाम है, कहाँ से आए हैं, क्या कर रहे हैं,
मैं ब्रजेश पाल बोल रहा हूँ मैं यूपी के रायबरेली ज़िले से हूँ।
किस जिले से हैं?
रायबरेली रायबरेली।
रायबरेली से हैं, ठीक है।
You नहीं मैं मैं किसी पार्टी से नहीं हूँ मैं एक स्टूडेंट हूँ।
तो कांग्रेसी हैं? बिल्कुल नहीं है। देखिए भारत में तो लोग ये कहते हैं ना कि अगर कोई इंसान है तो वो किसी ना किसी पार्टी से तो होगा ही होगा।
ये पार्टी नहीं मैं स्टूडेंट हूँ।
वोट भी नहीं दिया आज तक?
नहीं यार वोट नहीं दिया अभी क्योंकि एज ही नहीं थी अभी आएगा वोट वोट।
क्यों नहीं दिया? एज नहीं हुई, पढ़ाई करने आए हैं, क्या कर रहे हैं यहाँ पर,
मैं एस एस सी की तैयारी किया कर रहा हूँ।
कहाँ तक पहुंची तैयारी?
अभी तो स्टार्ट ही किया हूँ लेकिन एक साल हो गया। एक साल पहले मैं जूनियर असिस्टेंट का उत्तर प्रदेश में एग्ज़ाम दिया था चार जनवरी दो हज़ार बीस को। उसका अभी तक रिजल्ट ही नहीं आया। एक साल बीत गया दो हज़ार इक्कीस चल रहा फरवरी बीतने वाली है। ये अभी रिजल्ट ही नहीं आया जू, जूनियर असिस्टेंट का।
रिजल्ट नहीं आया।
अले
रिजल्ट नहीं आया तो सरकार से क्या है कहेंगे आप?
सरकार काम ही नहीं कर रही है। क्या कहते हैं, फॉर्म निकाल देते हैं, अप्लाई कर देते हैं, एक साल बाद एग्ज़ाम।
रायबरेली में तो बड़ा बड़ा बैनर लगा होता है, पोस्टर लगा होता है कि छात्र शक्ति राष्ट्र शक्ति। कहाँ है छात्र शक्ति?
छात्र शक्ति है, लेकिन वहाँ पे कोई
कहाँ दिख रही है छात्र शक्ति? कहाँ है छात्र शक्ति?
वहाँ पे कोई आता ही नहीं है। यहाँ पे हैं, यहाँ पे छात्र लोग हैं, यहाँ कर रहे हैं, Twitter कैंपेन कर रहे हैं, सब चीज़ कर रहे हैं, लेकिन कोई सुन रहा है? सरकार सुन ही नहीं रही है। S S C C G L का मार्क दे देते हैं, अठासी परसेंट खराब चली जाती है।
अरे आप तो सोनिया गांधी जी के गढ़ से हैं, तब भी ऐसी बातें कर रहे हैं, छोड़िए उसको। आप विद्यार्थी हैं, क्या कर रहे हैं यहाँ?
यस। अब मैं बीटेक किया हूँ 2019 बैच का, अभी मैं सीजीएल की तैयारी।
बिल्कुल, मैं सोच ही रहा था बहुत देर से कि यहाँ पर बीटेक वाला क्यों नहीं कोई मिल रहा है, क्योंकि बीटेक वाला हम जहाँ जाते हैं वहाँ मिल जाता है। अब बीटेक वाला मीडिया में मिल जाएगा, बीटेक वाला इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में मिल जाएगा, बीटेक वाला आपको बता दूं तो पान वाला भी मिल जाएगा। आप बताइए, बीटेक करके यहाँ आ गए,
नहीं, मैं यहाँ नहीं, मैं तो यहाँ पे अभी आया हूँ।
घूमने आए,
नहीं, इस प्रोटेस्ट के लिए आया हूँ।
कहाँ प्रोटेस्ट कर रहे हैं आप?
बेरोज ये बेरोजगारी वाला,
प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो प्रोटेस्ट करने इधर कहाँ आ गए?
क्योंकि यहीं से सारा स्टार्ट होता है, यहाँ से हमारी तिरंगा यात्रा निकलने वाली थी, उसके लिए आया हूँ। मैं तो तैयारी करता हूँ और मैंने 2019 सीजीएल का एग्ज़ाम दिया है, उसमें मेरे अच्छे नंबर्स हैं, सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन दो साल से प्रोसेस अभी चल रहा है, अभी दो साल उसमें और लगने हैं, उसके बाद भी ट्रांसपेरेंसी नहीं है, रिजल्ट देते हैं।
चलो ठीक है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, आईएएस, पीसीएस और एसएससी सबकी बातें बाद में, पहले ये बताइए कि बीटेक में क्या देख रहे हैं?
बीटेक का भविष्य बहुत बुरा है।
बहुत बुरा है।
हाँ,
देखिए बीटेक के साथ क्या समस्या आ गई है। देखिए हम जब गांव की तरफ जाते हैं ना, किसी शहर से गांव की तरफ जाते हैं तो रास्ते में राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट हमको तमाम कॉलेज दिखते हैं। अब ये बताइए जितने लोग ही नहीं है उससे ज़्यादा तो कॉलेज बन गए।
क्योंकि ये फ़ायदे का धंधा है ना, कॉलेज खोल लो, बच्चे को एडमिशन ले लो, ठीक है, जिसके पास पैसा है वो कॉलेज खोल रहा है, और बच्चों का बच्चों का क्या, पेरेंट्स क्या है, उन्हें तो कोई किसी ना किसी को इसमें एडमिशन दिलाना है। वो तो सोचते हैं कि चलिए ठीक है, हम पाँच लाख खर्चा करके बीटेक करा दें तो कम से कम बीस हज़ार की जॉब तो मिलेगी।
बिल्कुल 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 सही बात। ये देखिए, ये जो इधर उधर जो प्राइवेट के जो संस्थान खोल दिए जाते हैं, ये दरअसल बर्बादी के कारखाने हैं। और बर्बादी के कारखानों को अंग्रेजी में कहूँ तो इनको यूनिवर्सिटी नाम दे दिया जाता है, इनको कॉलेज नाम दे दिया जाता है, हिंदी में कहूँ तो विश्वविद्यालय नाम दे दिया जाता है। समस्या ये है कि जो बर्बाद कर रहा है उसे फर्क नहीं पड़ता और जो बर्बाद हो रहा है उसे भी फर्क नहीं पड़ता।
नहीं, जो बर्बाद जो बर्बाद हो रहा जो बर्बाद हो रहा है उसे फ़र्क पड़ता है, लेकिन वो बर्बादी के बाद पता चलता है उसे, क्योंकि उसके पहले नहीं, मैं तो बर्बाद, आधे बर्बाद मान लो।
आप समझ रहे हैं तो बाकी लोग क्यों नहीं समझ रहे? आप बर्बाद हुए नहीं हुए भी? आधा, अभी आधा आबाद हैं, कब तक हो जाएंगे पूरे बर्बाद?
हाँ, आधा आबाद है। अब देखिए, ये तो नहीं कह सकते, ये तो भविष्य के गर्भ में छिपा हुआ है।
बहुत बहुत शुभकामनाएं आपका, आपका भविष्य बहुत उज्जवल होगा। देखिए जब बात निकलती है, जब बातें करते हैं, छात्रों से मिलते हैं, जानते हैं, तो ये देखते हैं कि हर कोई अपने भविष्य को लेकर बहुत चिंतित है। सरकारों को चाहिए कि छात्रों से बात करें, सरकारों को चाहिए कि केवल अपने भाषणों में छात्रों को ना रखे, बल्कि अपने एजेंडा में, अपनी योजनाओं में, अपनी पॉलिसीज़ में भी छात्रों को रखे। तो ऐसे में क्या होगा कि जो विद्यार्थी इन मोटी-मोटी किताबों को पढ़कर जो एक सपना देखता है, उस सपने को सच मिले, उस सपने को एक सच का आकार मिले।
जहाँ पर चाणक्य भी आकर फैक्ट्स भूल जाए, उस जगह पर हम मौजूद हैं Mukherjee Nagar में। मेरे साथ एक मेरे भाई हैं। उससे पहले आपको भूमिका बना दूं। भूमिका ये है कि हम कहीं भी जाते हैं, किसानों के बीच जाएं, छात्रों के बीच जाएं, रेलवे वालों के बीच जाएं, टीचर्स के बीच जाएं, वहाँ पर एक नेता निकलकर जरूर सामने आता है। एक परिषद जो होता है, परिषद का अध्यक्ष बनने लायक जो युवा मिलता है वही है ये। नाम बताइए, कहाँ से हैं?
सर रवि नाम है, मैं सर इटावा से बिलोंग करता हूँ, यूपी से।
इटावा से हैं आप, रवि नाम है आपका। रवि, ये बताइएगा, जिस तरीके से किसान तो सड़कों पर है, छात्र डिजिटल आंदोलन कर रहे हैं, क्या वजह मानते हैं इसके पीछे?
बिल्कुल सही बात है सर। सर वही वजह मानते हैं कि जिस सोच के साथ आप, सर मैं भी तैयारी कर रहा हूँ एसएससी।
आप कर क्या रहे हैं पहले? आप तैयारी कर रहे हैं, तैयारी करके क्या कीजिएगा? नियुक्ति तो मिलने की नहीं।
कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, विडंबनाएं हैं सर, वो हमेशा रहेंगी, नियुक्तियाँ आई हैं, होती रहेंगी, सरकार है सर, बेटी कर सकती है, इसके अलावा हमारे पास कोई अदर ऑप्शन भी नहीं है। अब हमारे घर में सब तो पंद्रह पंद्रह लाख, मोदी जी ने जो कहा था हम पंद्रह पंद्रह हज़ार दे देंगे, अगर आप पंद्रह पंद्रह लाख डाल दो तो पकौड़े की दुकान हम भी लगा लेंगे सर जाके, लेकिन आप ऐसा नहीं कर पा रहे ना, क्या कमी है पता नहीं चल पा रहा सरकार के अंदर। वो तो ये तो कहते हैं पकौड़े लगा लो, पर पकौड़े लगाने के लिए तो सर पैसे चाहिए होते थोड़े बहुत।
पकौड़े लगाने के लिए पैसे मिल जाएंगे, पकौड़े लगाएंगे?
हाँ सर, पकौड़े लगाने के लिए इतने तो दीजिए, जब वो ये बोलते हैं कि rojgar rojgar दो ना, तो rojgar के लिए आप पंद्रह पंद्रह लाख हर किसी हर किसी युवा के अकाउंट में डलवा दीजिए, वो आपसे कभी नहीं कहेगा कि हम नौकरी, वो कुछ ना कुछ कर लेगा जाके पंद्रह लाख में।
अच्छा ये बताइए, अधिकारी बन जाएंगे तो रिश्वत लेंगे कि नहीं लेंगे?
अरे सर वही बात होती है, रिश्वत क्यों लेंगे ना सर, जब मेरे पास मेरे,
देखिए आक्रोश बता रहा है कि रिश्वत नहीं लेंगे, बात को यहीं काट देता हूँ। अब ये बताइएगा, आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हुए ये बताइए आप कि ये जो हर साल होता है, हर साल एक ही तस्वीर क्यों दिखती है, तस्वीर में बदल बदलाव क्यों नहीं होता?
क्योंकि बदलाव लोग चाहते नहीं हैं। मोदी जी ने जब मोदी जी पहले आए तो उन्होंने अपने आप को ये रिप्रेजेंट कर दिया कि मैं क्या हूँ, लेकिन लोग फिर भी नहीं समझ पाए। उन्होंने सबसे पहले चौकीदार लगाया अपने सामने, लोगों को समझ में नहीं आया कि ये चौकीदार बनने लायक हैं, प्रधानमंत्री बनने लायक हैं। वो धीरे धीरे आह्वान करते रहे, वो चीज़ों को समय समय पर बताते रहते हैं कि मैं क्या हूँ, पर लोग सुनने के लिए तैयार नहीं। लोग बस ये सुनना चाहते हैं भाई और बहनों मैं आया हूँ दो हज़ार करोड़ rojgar लेके, मैं आपको हर घर में एक rojgar पैदा कर दूंगा, हर घर में एक सरकारी नौकरी दूंगा। लेकिन उनका दिमाग बदल गया, उन्हें लगा अरे नौकरी अगर किसी को मिल जाएगी तो हमारे झंडे बैनर कौन लगाएगा कि झंडे बैनर लगने वाले तो है नहीं, क्योंकि अगर हम पढ़ लेंगे तो हम झंडे बैनर के लिए हमारे पास टाइम ही नहीं होगा, हम झंडे बैनर लगाएंगे। लेकिन झंडे बैनर जब लगेंगे नहीं तो फिर रैली में कौन जाएगा, फिर भाई और बहनों।
आप कहाँ से हैं, कहाँ से हैं?
सर मैं इटावा से हूँ, यूपी से।
अच्छा इटावा से हैं। ये बताइए, इटावा से कोई चुनाव लड़े अभी तक?
कौन मैं? नहीं सर, मैं चुनाव नहीं लड़ता। मैं बोलो पॉलिटिक्स में बस है थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है, बट इतना मतलब नहीं मेरे लिए। मतलब ये है कि आप हमें आप देश वो देश दीजिए ना जब हम अमेरिका के सामने ऐसे खड़े होकर बात कर सकें कि बोथ आर सिमिलर, आप हमसे अलग नहीं है, हमसे हमें उनसे बेहतर दिमाग है। आप
जब इतना अच्छा बोल लेते हैं, इतनी अच्छी राजनीतिक समझ है, तो काहे को आईएससी पढ़ना है? अधिकारी ब्यूरोक्रेसी में काहे जाना है, सीधे नेता बन जाइए।
नहीं सर, नेता बनने का वो अभी जज्बा और वो है, चीज़ें हैं, समय आने पे वो चीज़ें हो जाएंगी, पर अभी पढ़ना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि विवेकानंद जी कहते हैं पढ़ाई है तो सब कुछ है। अगर आपके पास ज्ञान है तो आप इंडिया में नहीं, आप कहीं भी किसी भी देश में जाएंगे वहाँ आपको इज्जत मिलेगी। और हम इज्जत के भूखे, हमें वो नेता नगरी वाला वो नहीं चाहिए, हम झूठे वादे लोगों को दे दें फिर कल लोग हमें गालियाँ दें पीछे, तो वो चीज़ अच्छी नहीं लगती है।
अच्छा ये बताइए, अधिकारी बन जाएंगे तो टसनबाजी के लिए बन रहे हैं कि क्या, किस लिए बन रहे हैं? सिस्टम बदलना चाहते
सर सिस्टम भी बदलना चाहते हैं कहीं ना कहीं, जिस जगह मैं खड़ा हूँ ना तो वहाँ पे लगना चाहिए मैं खड़ा हूँ, मैं उन चीज़ों को बदल सकूँ जिस चीज़ों से मैं फेस करते आ रहा हूँ। लोग पता है मेरे यहाँ एक आईएएस ऑफिसर आई थी, उन्होंने पता हमारे जो भी इटावा है ना उसको एकदम स्वच्छ साबित कर दिया, और हमारे जो हमारे घर के पास में गली है ना, वो इतनी गंदी है कि वहाँ पे आप बाइक लेके भी नहीं जा सकती, इतने इतने दलदल में जाना पड़ता है। तो ये केवल वही है ना अखबारों पे सर बिल्कुल बहुत अच्छा हो रहा है, बहुत अच्छी चीज़ें चल रही हैं, आप देख लीजिए कि सारी गलियाँ पक्की हो गई हैं, सारी सड़कें पक्की हो गई हैं, बिल्कुल सब पेपरों में बहुत अच्छा चल। संबित पात्रा जी जैसे कुछ ऐसे महान लोग इस दुनिया में हैं जो कागजों पर इतना अच्छा सर काम करते हैं ना कि बताया नहीं जा सकता। मतलब
आईपीएस आकाश तोमर जी कैसा काम कर रहे हैं?
वही बता के रहा हूँ, सारे लोग कागजों पर इतना अच्छा काम करते हैं ना कि बस उनके शब्द, उनके लिए शब्द काफ़ी हो जाते हैं कि सब क्या
बातें कागजी हैं, प्रैक्टिकल नहीं है। बहुत बढ़िया है, बोलते बहुत बढ़िया है। बोलने के लिए क्या पीते हैं पूरे दिन, क्या जूस वूस क्या कर रहे हैं?
पीने के लिए बस खाना खाते हैं और पानी पीते हैं सर, और कुछ नहीं पीते और ना कुछ खाते हैं सर।
देखिए, खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, कितना खर्चा हो जाता है एक दिन में?
सर एक दिन में दो सौ रुपये का खर्चा हो जाता है।
देखिए, बड़ी बड़ी बातें करके नेता जब बड़ी बड़ी बातें करके जब चीज़ें बदल रहे होते हैं, सिस्टम बदलने की बातें कर रहे होते हैं, तभी एक लड़का जो जीडीपी दिखा रहे होते हैं, तभी एक लड़का बता रहा है कि दो सौ रुपये में वो अधिकारी बनने वाला है बहुत जल्दी, दो सौ रुपये एक दिन खर्चा करके। ये बताइए, जो हैशटैग चल रहे हैं, बदलाव दिखेगा?
कोशिश तो सर जारी है, अगर सरकार अगर उन्हें ये लगता है कि मैं ये चाहता हूँ वो 2024 में फिर आए, लेकिन वो आ तभी सकते हैं जब वो हमारी बात सुने, क्योंकि हमारे होने से वो हैं, उनके होने से हम नहीं हैं। कल वहाँ पे कोई और बैठेगा आगे, वो भी यही सब काम करेगा, तो उनके होने से हम नहीं हैं, हमारे होने से वो हैं। ये बात उन्हें या तो उनके जो आसपास के लोग हैं वो समझा नहीं पा रहे या वो खुद नहीं समझना चाह रहे। ये कि कहावत कही है, जो राजा अपने मंत्रियों के भरोसे चलता है वो आज तक कभी आगे नहीं बढ़ पाया। और शायद मुझे यही लग रहा है कि मोदी जी को खुद ये चीज़ सोचनी चाहिए कि मैं कैसे आगे बढ़ सकता हूँ। इस समय ये जो राष्ट्र चल रहा है ये केवल उनके मंत्रियों के भरोसे चल रहा है, उन्हें उस चीज़ की जानकारी या तो खुद नहीं है या वो जानना नहीं चाहते कि ये क्यों चल रहा है। वो ये जानबूझ के आवाज़ सुनना नहीं चाहते या उन्हें उस चीज़ के बारे में अभी तक जानकारी मिल नहीं पाई है।
अधिकारी बन जाइएगा, नियुक्ति मिल जाएगी। इटावा जाके क्या बदलाव करेंगे सबसे पहले?
अब अगर मुझे इटावा में ही ज्वाइनिंग मिलेगी, जो कि ऐसा होता नहीं है, होम कार्ड
अधिकारी बन गए हैं, आप जा रहे हैं, आपका गृह क्षेत्र है, वहाँ जाके फिर क्या बदलाव करने की कोशिश करिएगा?
जो चीज़ें ख़राब हैं मैं उनके लिए आवाज़ उठाऊंगा कि ये ऐसा क्यों है, आप केवल अखबारों और कागज़ों में ही ये चीज़ें क्यों अच्छी होती हैं। मेरे लिए, मेरे भी ऐसे कुछ पर्सनल काम है जो अभी तक नहीं हुए सर, लेट के हुए डेली आते हैं सर ये काम कर दिए, हो जाएगा, देख लेंगे, कर लेंगे, देखते हैं, हो जाएगा, कर लेना। तो अधिकारियों का भी यही चल रहा है, उन्हें भी पता है कोई काम करना नहीं है सर, चाहे ये सरकार आए चाहे सरकार वो, सरकार बदलने से कुछ नहीं होगा। अगर युवा चाहता है कि अगर हमें बदलना है या चीज़ें बदल सकती हैं तो उन्हें खुद में आके काम करना होगा, क्योंकि अगर अगर हर घर में एक अधिकारी हो जाएगा ना तो फिर मोदी जी की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फिर आप अपना सरकार चलाते रहिए, हम अपना देश भी चला लेंगे।
अच्छा ये बताइए, देखिए किसान जो है वो सड़कों पर आंदोलन कर रहे हैं, छात्र जो है वो डिजिटली आंदोलन कर रहे हैं, सड़क पर क्यों नहीं जा रहे? देखिए मैं इस पर एक और बात बता दूं कि सड़क पर आंदोलन करने से क्या होता है, कई बार हमने देखा कि छात्रों पर लाठियां भी भांजी जाती हैं। तो अब जो छात्र पर जो लाठी पड़ रही है उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत साहस की बात नहीं है कि हम भगत सिंह बन गए। डर बनता है, एक प्रेशर बनता है, सरकारें प्रेशर बिल्डअप करती है। अब आप ये तो नहीं चाहिएगा कि आप अधिकारी बनने वाले हैं उससे पहले आप पर कोई केस लगा दिया जाए, बिल्कुल नहीं चाहेंगे।
बिल्कुल सही बात नहीं चाहूँगा, क्योंकि वो एक केस हमारी ज़िंदगी को पूरी तरीके से बदल सकता है। सरकार सर कोई भी आए, अब जैसे इस समय पेंडेमिक चल रहा है, मोदी जी को ये बात पता होनी चाहिए पेंडेमिक चल रहा है, हमारा किसान इस समय एक साथ बैठा है, वहाँ पे कोरोना नहीं फैल सकता, फैल सकता है। आपको उसको सबसे पहले निपटाना चाहिए था। अगर आपको जरा सा भी लगता है कि हमारा ये देश है, इस देश में पेंडेमिक फैला हुआ, हमसे कल आके ये बोल दिया गया कि यहाँ पे पेंडेमिक फैला, आप एक जगह इकट्ठा नहीं होते, हमने कहा ओके ठीक है सर, हम एक जगह इकट्ठे नहीं होंगे, हम Twitter पर ही कैंपेनिंग करेंगे, हैशटैग modi_rojgar_do, हम जगह, क्योंकि हमें पता है देश सबसे पहले है, सरकार बाद में, मैं देश को सबसे पहले रखता हूँ, चाहे वो कोई भी सरकार है, मुझे सरकार से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मेरा देश सबसे पहले रहने चाहिए। कोई भी अभी आप ट्रेनों का मुद्दा देख लीजिए, ट्रेनें बंद क्यों हैं? वो कहते हैं कोरोना फैल जाएगा, तो आप ये केवल स्पेशल ट्रेनें ही क्यों चला रहे हैं, उनमें स्पेशल क्यों लिखा है? मतलब कोरोना का इतना स्पेशल बना दिया कि कोरोना स्पेशल ट्रेन हो गई।
देखिए वो तो राजनीति का आयरनिकल इतिहास रहा है कि इलेक्शन है, इलेक्शन में तो बड़ी बड़ी रैलियां करा देते हैं, दो लोग मोटरसाइकिल से बिना मास्क लगाए घूम रहे हो तो आपका चालान काट देते हैं। ठीक ठीक है, अभी विधानसभाओं जो बाकायदा विधानसभाएं चल रही हैं वहाँ भी कोई नेता मास्क लगाए नहीं दिखता, उस पर नहीं जाते हैं।
दो हज़ार का कट रहा है चालान, नहीं दिखता है।
हम आते हैं यहाँ पर, ये बताइए, आंदोलन हर साल, हर साल छात्र सड़क पर भी आता है, डिजिटली भी आंदोलन करता है, हर साल की यही तस्वीर। जब सरकार के पास वैकेंसियां ही नहीं है तो फिर परीक्षाएं करा ही क्यों रही है?
तो सर ऐसा कर दीजिए ना कि जितनी यूनिवर्सिटी उनको बंद कीजिए, जब सरकार के पास लोग ही नहीं, जब प्राइवेटाइजेशन आपको, आप सोचिए जो चीज़ वो कहते हैं कि कांग्रेस खराब थी, उन्होंने कैसे भी किया हो कुछ भी किया, पर वो देश तो चलाते थे कम से कम। वहाँ पे चार सौ रुपये किलो गैस थी, उन्होंने कहा हम आएंगे। रामदेव जब आके कहते थे साठ रुपये किलो, साठ रुपये डीजल पेट्रोल चाहिए कि नहीं चाहिए, तब लोग कहते हैं चाहिए। कहाँ चले गए रामदेव जी आज? आज तो पैंसठ सौ करोड़ की कंपनी में के रेंज रोवर से घूम रहे, उन्हें अब नहीं फर्क पड़ता है कि भाई हमारे देश का युवा क्या कह रहा है। तब तो आराम से आ जाते थे कि चाहिए कि नहीं चाहिए, गैस चाहिए कि नहीं चाहिए, कहाँ चले गए चाहिए कि नहीं। अब आओ ना ग्राउंड पे। बातों और मोटेरा स्टेडियम का नाम बदलने से आप मोदी जी महान नहीं बन जाएंगे कभी।
बहुत शानदार बोला एक लड़के के लिए, इटावा के लड़के के लिए तालियां हो जाए जरा एक बार। बहुत शानदार बोला। देखिए, प्रोग्राम कंक्लूड करने से पहले बस यही बोलना चाहता था कि आपसे कि यहाँ अगर खूंटा ला के कल खड़े हो जाइएगा तो आप निश्चित रूप से यहाँ के राकेश टिकैत बनकर निकलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
सरकारें परीक्षाएं करवाती ही क्यों हैं जब उनके पास वैकेंसी नहीं है? वर्षों तक परीक्षार्थियों का भविष्य अंधकार में क्यों डाला जाता है? हर साल छात्र परीक्षा परिणामों, इंटरव्यू, पदस्थापित किए जाने को लेकर गिड़गिड़ाते हैं, प्रार्थना करते हैं। 2021 भी कुछ अलग नहीं है। ये खत्म होना चाहिए। परीक्षा तंत्र में बड़े बदलावों की ज़रूरत है।